दोस्तों, मौसम बदल रहा है और उसका असर साफ साफ हमारे बालों पर दिख रहा है। हमारे बाल झड़ने शुरू हो गया, Hair fall बहुत ज्यादा हो गया है। जो लोग Oiling के लिए कंफर्टेबल है उनके लिए ये रेमेडी बहुत ही ज्यादा अच्छी है और जो लोग Oiling के लिए कंफर्टेबल नहीं है उनके लिए तो ये रेमेडी दी बेस्ट है। पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा, स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा, वरना बहुत सी इन्फॉर्मेशन आपसे मिस हो जाएगी और फिर आपको समझ में नहीं आएगा कि इसको कैसे करना है। तो चलिए, hello my beautiful family, welcome back on my YouTube channel. आशा करती हूँ कि आप सब खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। मेरा नाम है भानुप्रिया। दोस्तों, आज मैं आप सभी से इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक शेयर करने आई हूँ जो कि है Hair fall. अभी जो मौसम चेंज हो रहा है इसमें Hair fall की प्रॉब्लम सबको हो रही है। मैं बहुत से लोगों से अभी मिली हूँ या मेरी फैमिली में भी बहुत से लोग हैं जो इस प्रॉब्लम से परेशान हैं, उनका Hair fall बहुत ज़्यादा हो रहा है। वैसे मैंने Ginger Oil की रेसिपी आप सबसे शेयर की थी, उसका इफेक्ट बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है जो लोग Oiling के लिए कंफर्टेबल है उनके लिए। मैं खुद उसको यूज़ कर रही हूँ, मेरा भी Hair fall हो रहा था, बट अभी जब से मैंने उसको यूज़ किया है तब से मेरा Hair fall काफ़ी हद तक कम हो गया है। लेकिन जो लोग Oiling के लिए कंफर्टेबल नहीं होते, आज जो मैं रेमेडी आप लोगों से शेयर करने आई हूँ उन लोगों के लिए वो रेमेडी बेस्ट है। उससे अच्छी रेमेडी मुझे नहीं लगता शायद कोई होगी भी Hair fall के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर आज पहली बार आए हैं या फिर पहले भी आ चुके हैं तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, नीचे जो लाल रंग का बटन है उसको जल्दी से क्लिक कर दीजिए ताकि आप मेरे इस ब्यूटीफुल सी फैमिली का हिस्सा बन जाएं। और उसके साइड में ही जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि फ्यूचर में आने वाली सारी की सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सके और आप टाइमली मेरी वीडियो को देख सके। इसका जो सबसे पहला इंग्रेडिएंट है वो है curry leaves. एक बॉल के जितने हमें curry leaves चाहिए तो आपको इतना सारा लग जाएगा करी लीफ। अब बाकी आपके बालों की लेंथ के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कितना चाहिए। इसको आपने अच्छे से वॉश कर लेना है। करी लीफ हमारे बालों के लिए इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है। ये हमारे बालों को मजबूत बनाता है, काला बनाता है और झड़ने से हमारे बालों को रोकता है, हमारे रूट्स को इतना ज्यादा मजबूत कर देता है। अगर आप करी लीफ का सेवन भी करेंगे वो भी आपके लिए बहुत ही ज्यादा आपको फायदे। उसके बाद हम इसमें यूज कर रहे हैं Hibiscus या फिर गुड़हल के फूल और उसके पत्ते। आपने गुड़हल के कम से कम दो फूल लेने हैं, दो से चार फूल, बाकी आपके बालों के ऊपर डिपेंड करता है। और इसमें आपने 10 से 15 leaves लेने हैं गुड़हल के। इसको आपने अच्छे से वॉश कर लेना है। Hibiscus के फ्लावर्स और leaves दोनों ही बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं। ये बालों को सॉफ्ट, स्मूथ और सिल्की बनाते हैं, बालों को स्ट्रॉन्ग बनाते हैं। इससे बालों की जो ग्रोथ है वो भी बहुत फास्ट होती है। बालों और स्कल्प को एसेंशियल न्यूट्रिशंस प्रोवाइड करता है, जिसकी वजह से हमारा Hair fall काफी हद तक कम हो जाता है। अगर आपके सर पर गंजेपन की प्रॉब्लम है, बाल्डनेस की प्रॉब्लम है, तो ये उसको भी काफी हद तक रिड्यूस करता है। अगर आपके बालों में डैंड्रफ की प्रॉब्लम है तो ये उसको भी काफी हद तक कम करता है।
Hibiscus के जो leaves होते हैं या फिर उसके जो फ्लावर्स होते हैं, उसको जब हम पानी में डिप करते हैं तो वो एक जेली फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। उसकी जो कंसिस्टेंसी है वो एक जेली फॉर्म में आ जाती है। उसके बाद हम इसमें यूज करने वाले हैं थर्ड इंग्रेडिएंट Aloeveragel का। अगर आपके पास फ्रेश एलोवेरा लीफ है तो आप फ्रेश एलोवेरा लीफ का यूज कीजिए। अगर आपके पास फ्रेश एलोवेरा लीफ नहीं है तो आप मार्केट बेस्ड जो Aloeveragel होता है वो भी यहाँ पर यूज कर सकते हैं। आपने एलोवेरा लीफ को अच्छे से पील करना है, उसमें से उसका जो जेल है वो एक्सट्रैक्ट कर लेना है, या फिर आप इसको एज इट इज भी यूज कर सकते हैं। Aloeveragel हमारे स्कल्प को अच्छे से क्लीन करता है, ये नेचुरल क्लींजर का काम करता है, हमारे बालों के और हमारे स्कल्प के पीएच को मेंटेन करता है, हमारे बालों को सॉफ्ट और सिल्की बनाता है, Hair fall को कम करता है, हमारे बालों को हाइड्रेट रखता है, हेयर ग्रोथ को प्रमोट करता है। क्योंकि ये हमारे बालों को अच्छे से हाइड्रेट करता है, उसकी वजह से हमारे बाल आपस में उलझ के टूटते नहीं हैं। अब हमने क्या करना है, इन सभी चीज़ों को हमने मिक्सी जार में या ब्लेंडर में डालना है और इसको डालकर हमने इसका एक पेस्ट रेडी कर लेना है। पेस्ट रेडी करने के बाद आपने सबसे पहले अपने बालों को थोड़ा गीला करना है। अगर आप ड्राई बालों में इसको अप्लाई करोगे तो शायद आपके बाल लगाते लगाते काफ़ी टूट सकते हैं। तो पहले से थोड़ा अपने बालों को चाहे हाथों से डैब डैब कर लीजिए, अगर आपके पास स्प्रे बॉटल है तो स्प्रे बॉटल से आप कर लीजिए। उसके बाद आपने इसको अपने पूरे बालों पर अप्लाई करना है। अगर आप सिर्फ Hair fall के लिए इसको अप्लाई करना चाहते हैं तो अपने स्कल्प पे इसको अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे अपना कंडीशनिंग के तौर पे मैंने इसको यूज किया है क्योंकि Hair fall की प्रॉब्लम मुझे नहीं है। क्योंकि मैं Ginger Oil यूज कर रही हूँ उसकी वजह से मेरा Hair fall काफी हद तक सही हो गया है। एक दिन में अगर आपके 50 से 100 बाल गिर रहे हैं वो नॉर्मल है, इससे ज्यादा गिरता है तो वो एक प्रॉब्लम है। तो आपने इसको अपने पूरे बालों पर अप्लाई करना है, चाहे तो आप इसको अपने लेंथ पर भी अप्लाई कीजिए, अपने स्कल्प पे आप इसको अच्छे से अप्लाई कीजिए। बाल धोने से 2 घंटे पहले आप इसको अपने बालों पर अप्लाई कीजिए, उसके बाद आप इसको 2 घंटे के लिए अपने बालों पर लगे रहने दीजिए, फिर आप अपने हेयर वॉश कर लीजिए। इसका रिजल्ट मैं आपको वीडियो के एंड में ज़रूर दिखाऊंगी कि इसका कैसा रिजल्ट आया है। मेरे बाल जो हैं बहुत ही ज़्यादा शाइनी हो गए और सबसे अच्छी बात मुझे ये, बालों पे इसको अप्लाई करने के बाद जब मैंने हेयर वॉश किया तो मेरे को मेरे बालों की काफी अच्छी डेंसिटी लगी, वॉल्यूम आ गई बालों में। इसका रिजल्ट आपको फर्स्ट वॉश में ही दिख जाएगा, लेकिन आपने इसको फर्स्ट वॉश के बाद आपने इसको ये नहीं है कि स्टॉप कर देना, इसको आपने कंटिन्यू करना है। वीक में आप इसको 1 टाइम यूज कर सकते हैं, कम से कम आप इसको 2 टू 3 वीक्स के लिए इसको यूज कीजिए। उसके बाद आपको इसके जो बेहतरीन रिजल्ट्स हैं वो मिलेंगे, आपका Hair fall जो है कंप्लीटली रुक जाएगा। अगर आप इस रेमेडी के अच्छे रिजल्ट चाहते हैं, अगर आप Hair Mask के इसके अच्छे रिजल्ट चाहते हैं तो आपको कंटिन्यूटी बना के रखनी पड़ेगी, आपको इसको रेगुलरली यूज करना पड़ेगा। ये नहीं है कि फर्स्ट फ़र्स्ट एप्लीकेशन में आपको इसका रिज़ल्ट अच्छा मिला तो आपने स्टॉप कर देना है। नहीं, आपने इसको कंटिन्यू रखना है at least three to four weeks के लिए। उसके बाद आपको इसके बेहतरीन रिज़ल्ट मिलेंगे। अपने जो रिजल्ट्स हैं वो मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर आप चाहें मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप चाहे तो वहां पर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। अब मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।